Hello and welcome to your favourite cooking channel Pretty Kitchen. मैं हूं आपकी होस्ट Manisha. फ्रेंड्स, ये जो आप देख रहे हैं ये है गाठी या फिर बत्ताशे, जो कि Gudhipadva के दिन हर महाराष्ट्रियन के घर पर पूजा के लिए चाहिए होती है। तो जैसे कि आप देख रहे हैं ना, ये बिल्कुल कि ना किसी मोल्ड की बनी है, बिल्कुल भी मोल्ड की ज़रूरत नहीं पड़ी, बिल्कुल मिनटों में बन जाती है। और मार्केट की जो गाठी या बत्ताशे होती है उससे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है, क्योंकि सिर्फ 2-3 चीज़ों में और घर पे हाइजीनिकली ये बनाई जाती है। तो वीडियो को अभी लाइक कीजिए और मेरे चैनल को अगर पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए बनाते हैं गाठी या फिर बत्ताशे। तो फ्रेंड्स, इसके लिए एक कटोरी मैंने लिया है शुगर यानी शक्कर। कोई भी कटोरी भरकर आप ले सकते हैं, मीडियम कटोरी है ये। तो इसमें मैं उतना पानी डालूंगी जितना कि मैंने जो शुगर है ना उसको हम भिगाए, मतलब क्योंकि हमें जो है ना इसका सिर्फ क्रिस्टलाइज्ड सॉल्यूशन चाहिए, तो इसको जो है मैं उतना पानी डाल रही हूँ। मैंने थोड़ा सा पानी डाला, अभी फिर से मैं उतना ही पानी डाल रही हूँ। लगभग जो शक्कर जितनी थी उससे थोड़ा सा कम उतना पानी मैंने इसमें डाला हुआ है टोटली। तो ये देखिए शुगर हमारी जैसे भीग रही है पानी में, उतना हमने डाला। और इसमें मैंने थोड़ा सा आधा टेबलस्पून के करीब करीब घी डाला है। घी डालने से उसकी टेस्ट बहुत बढ़िया हो जाती है। ये है बिल्कुल साफ धागा, और इस प्लेट को घी से ग्रीस कर लिया और इस तरीके से धागे को मैंने रख दिया है गाठी बनाने के लिए। अब क्या करेंगे, यहाँ पे शुगर को मेल्ट करते रहना है और अच्छे से घुमा लेना है ताकि जो घी है उसमें अच्छे से मेल्ट हो जाए, मिक्स हो जाए। घी डालने से उसकी टेस्ट बहुत ही अच्छी होती है, क्रिस्पी होती है। और इसके साथ एक की इंग्रेडिएंट हम डालने वाले हैं, तो वीडियो को देखते रहिए। अब देखिए जो है ना शुगर सिरप अभी गाढ़ा होते जा रहा है। अभी हम इसमें डालेंगे 2 पिंच मीठा सोडा यानी खाने का सोडा यानी बेकिंग सोडा। तो ये जो है ना ये शुगर सिरप बहुत ही ज़्यादा अच्छे से गाढ़ा हो रहा है। अब हम यहाँ पे इसकी कंसिस्टेंसी देखते हैं। फ्लोइंग कंसिस्टेंसी हमें नहीं चाहिए, हमें चाहिए गाढ़ी क्रिस्टलाइज कंसिस्टेंसी। तो ये बिल्कुल राइट टाइम है इसमें ये मीठा सोडा डालने का। और हाँ, मीठा सोडा डालना ही है, उससे टेस्ट बढ़ती है। और अगर कोई बोलता है कि नहीं डाले इससे ये होता है, उससे वो होता है, उससे पेट दर्द होता है, तो कुछ नहीं होता है, बहुत ही अच्छी बनती है इनफैक्ट। और इसमें बिल्कुल डालना है। ओके, तो ये फूल जाती है, वॉल्यूम डबल हो जाता है उसका, और अच्छी आपको क्रिस्टलाइज्ड ये मिलेगी, मतलब उसका टेक्सचर ही अलग आएगा। तो ये डालते ही तुरंत अभी ये मैं कंसिस्टेंसी चेक कराती हूँ। ये देखिए ये गिर नहीं रहा है, फ्लोइंग कंसिस्टेंसी नहीं है, तो तुरंत अभी गैस को बंद कर दीजिए, क्योंकि अगर आप इस मोमेंट पर इसको ज़्यादा पकाएंगे तो देखिए बातें करते करते वहाँ पे कैरामलाइज्ड हो रही है शुगर। तो मैं तुरंत बंद कर देती हूँ और इसको जो पॉट है उठा लेती हूँ इंडक्शन से। तो आप जो है ना करते टाइम बिल्कुल ध्यान देना, बिल्कुल भी इसको क्रिस्टलाइज नहीं होने देना है। बिल्कुल विद इन सेकंड इसका कलर चेंज हो गया है, आप देख सकते हैं। तो अभी क्या करना है, फटाफट से जैसे ये हमने धागा रखा है ना, धागे को कुछ नहीं करना है, धागा सिर्फ साफ होना चाहिए, साफ सुथरा। और इस तरीके से उसको रखेंगे ना तो गाठी बनाने के लिए बहुत ज़्यादा स्पेस नहीं लगेगी, कम स्पेस में काफ़ी सारी गाठी या फिर बत्ताशे बनकर रेडी हो जाएंगी। और आप देख रहे हैं यहाँ पे ना किसी मोल्ड की ज़रूरत पड़ी ना ही कुछ और चीज़ की, बहुत ही आसानी से बन गई है, है ना। और शेप भी देखो आप, वो जो होता है ना क्या दशहरे के दिन जो पत्ते हम बांटते हैं, एक दूसरे को देते हैं, जिसको मराठी में आपट्याची पाने बोलते हैं, उस तरीके की शेप आ गई, या फिर आप बोल सकते हैं एप्पल शेप। तो क्या मुझे किसी मोल्ड की ज़रूरत पड़ी? नहीं। तो अभी इसको सूखने देना है बस, और कुछ नहीं। तो बाकी की मैंने जो चार पीछे से दिख रहे हैं ना, मैंने उसको निकाल के देखा था और आप देख सकते हैं जो क्रिस्टलाइज्ड है वो बहुत ही आसानी से निकल चुकी है गाठी यानी बत्ताशे। और जो पहले वाली, जो बिल्कुल पहले पहले से मैंने डाल के शुरुआत की थी, वो वाली जो है ना थोड़ी सी मतलब क्रिस्टलाइज नहीं थी शुगर, तो वो ज़्यादा चिपकी हुई है, उनको निकालने के लिए तकलीफ जा रही है। तो आप थोड़ा सा ये ध्यान रखिए कि शुगर जो है ना क्रिस्टलाइज्ड होने के बाद ही ऐसे ही फैला दीजिए बत्ताशे बनाने के लिए। तो ये है बत्ताशे निकल रहे हैं बिल्कुल आसानी से, और आप भी इसी तरीके से बनाइए घर पर। ये देखिए गाठी बनकर रेडी है। तो और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, मतलब आप बाहर के खाना और लाना तो भूल ही जाएंगे। और क्यों खर्चा करना अगर आप घर पे ही 5 मिनट में इतनी अच्छी गाठी बना सकते हैं। तो आपको वीडियो कैसा लगा, और मेरी चैनल पर हमेशा इनोवेटिव और ख़ास और सिर्फ काम की वीडियोज़ आते हैं, तो वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और मेरे वीडियोज़ को शेयर करिए। तो मिलते हैं ऐसे ही मज़ेदार रेसिपीज़ में, तो तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।